प्रवर्तर निदेशालय ने नेसनल हिरार केस में पूश टाश के लिए राहूल गांधी को मंगलवार को फिर बलाया है सुमवार को राहूल से करीब 12 घंटे पूश टाश की गई वहादेर रात करीब 12 वजे एडी ओपिस से बहार निकले इसी मामले में एडी कॉंगरस अद्धस सुन्या गांधी से 31 जून को सवाल करेगी राहूल से एडी की टीम पिछले हफ़ते सुमवार से बुद्दवार तक लगाता तर तीन दिन में 30 खंटे और सुमवार को 12 घंटे पूश टाश कर चुकी है यानि चार दिन में राहूल से करीब 32 घंटे पूश टाश की जा चुकी है कॉंगरस नेताओं को उमेद थी कि सुमवार को पूश टाश खतम हो जाएगी लेकिन मंगलवार को फिर राहूल को समन करने के बाद पार्टी नेताओं ने फिर से पदर्शन के तयारी कर ली है पार्टी ने मंगलवार को अपने सभी सांस विदायकों को दिल्ली बुलाया है ऐसे में यह अनुमान लगाया जा रहा है कि राहूल की पहली तीम पेशी की तरह आज बिदिल्ली में हंगामेदार प्रदर्शन होगा अब तक हुई पूश्टास में एडिया लिकारी राहूल के जवाबों से असलतुष नजर आए वहीं राहूल गांदी ने कहा कि लगता है अब यहां रूज आना पड़ेगा क्योंकि पूश्टास लंबी चलेगी नेशन हिराल केस में राहूल के अलावा सोनिया गांदी सुमंदूबे और सैं पित्रोदा भी आरोपी हैं दो आरोपी ओसकर फनाडस और मोती लाल वोरा का निधन हो चुका है जी हां आपको बता दे राहूल गांदी से तेन दिम की पूश्टास में सिर्फ पचास-पतिसाथ सवाल ही पूछी जा चके हैं सूत्रों के मुताबी पूश्टास में एडी अफसर उनके जवाबों से आसंतुस नजर आए पूश्टास में राहूल ने यंग इंडिया लिमिटेट को नो प्रॉफिट नो लॉस वाली कंपनी बताई एडी अधिकारियों ने समाजिक कारियों को गिनाने को कहां जो इस कं सुन्या गांदी और राहूल गांदी को पूश्टास के नोटिस भेजा था इससे पहले अप्रेयर में कॉंग्रेस के दो दिगजों नेताओं ने मलिका अर्जुन खडगी और पवनबंसल से भी इडी पूश्टास कर चुकी है जिहां आपको बता दे इडी की पूश्टास के दोरान राहूल गांदी के बयानों पर मोतिलाल गोरा के बेटे अरुन गोरा ने प्यत्रिक रिया दिया है उन्होंने कहा कि राहूल उनके पिता के खिलाफ कुछ नहीं बोल सकते दरासल कहा जा रहा है कि नाजन हिरार केस में कूश्टास के दोरान राहूल गांदी ने ट जड़ा क्या रोप नहीं लगा सकते। कॉंगर्स नेत्य तो गलत नहीं हो सकता और ना ही बोरा जी। रोरी बोट आइ बेन